तो देखो, ये सिंप्लीफिकेशन वाला सवाल हम लोगों को करना है। अभी तक Algebraic Expressions में ऐड करना, सब्ट्रैक्ट करना, मल्टीप्लाई करना और बाकी जो बेसिक्स उसके होते हैं कि मोनोमियल क्या है, बाइनोमियल क्या है, किसके सामने कौन सा कोएफिशिएंट, कौन वेरिएबल, ये सारा काम हम लोग कर चुके हैं। ठीक है, आज ये सिंप्लीफिकेशन वाले ये सवाल हम लोगों को करने हैं, तो देखते हैं। सिंप्लीफिकेशन में आपको ये चीज़ दी हुई है, फिलहाल जो क्वेश्चन मैंने लिया है x, x minus three plus two, आपको इसको सिंप्लीफाई करना है। सिंप्लीफाई करने का मतलब ये होता है कि ब्रैकेट ओपन करो, ठीक है, ये होता है, ओके ठीक है, कर लेते हैं। जो ऐड होता है उन्हें ऐड करो, जो सब्ट्रैक्ट होता है उन्हें सब्ट्रैक्ट करो, प्रॉपर साइंस दो, वगैरह वगैरह। तो अब जैसे क्वेश्चन मेरे पास है x ब्रैकेट में x माइनस थ्री और फिर मेरे पास है प्लस टू, तो मैं इसको कैसे सॉल्व करूँगी? तो इसमें ये जो x है ये पूरे ब्रैकेट से मल्टीप्लाई होगा। कल के दिन मैंने तुम लोगों को ब्रैकेट ओपन करना सिखाया था, तो देखो ये मल्टीप्लाई होगा, तो कितना हो जाएगा x multiply by x, that will be, ऐसा पहले लिख लेते हैं, माइनस थ्री डॉट एक्स और फिर प्लस टू वैसे का वैसे, ठीक है। चलिए कितना हो जाएगा x into x, x square minus three x और प्लस टू। ना तो कुछ एडिशन कर पाना पॉसिबल है यहाँ पे, ना ही कोई सब्ट्रैक्शन कर पाना पॉसिबल है यहाँ पर, ठीक है, राइट। अच्छा, तो अब इसको क्या करें? कुछ नहीं कर सकते। जब आप इसका फर्दर एडिशन नहीं कर सकते, आप इसका फर्दर सब्ट्रैक्शन नहीं कर सकते, है ना, तो ऐसे केस में ये यहीं रुक गया। अब लेकिन क्वेश्चन में आगे बोला है कि सिंप्लीफाई दी एक्सप्रेशन, जो कि हमने कर लिया, and evaluate them. Evaluate them का मतलब होता है उन्हें कैलकुलेट करो। कैसे कैलकुलेट करें, क्या कैलकुलेट करें? जब x की वैल्यू मैं वन रखूँगा, है ना, जब x की वैल्यू हम कितनी रखेंगे, वन रखेंगे, तो उस पॉइंट पर इसको इवैल्यूएट करो। तो अभी आपको इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का क्या करना है, इवैल्यूएशन करना है। इवैल्यूएशन में आप क्या करोगे, जैसा कि क्वेश्चन में बोला है कि x की वैल्यू आप कितनी रखेंगे, वन रखेंगे। तो जहाँ जहाँ आपको x दिख रहा है वहाँ वहाँ आप उसकी जाके वैल्यू को वन रख दो। क्या हो जाएगा, x स्क्वायर की जगह वन का square minus of three x की जगह अगेन वन प्लस टू। अब जो बेसिक प्लस माइनस है वो सब तुम लोग कर लो, ठीक है, बस। तो वन का स्क्वायर कितना आ जाएगा, one minus three plus two, उसके बाद one minus three that will be minus two और प्लस टू, तो ये आंसर इक्वल टू बोलो कितना आ गया आपका, ज़ीरो।
तो पहले आपको क्वेश्चन को सिंप्लीफाई करना है और उसके बाद आपको क्वेश्चन को क्या करना है, इवेल्युएट करना है। ये आप लोगों की स्टेप्स रहेगी। खत्म। अब इसी के जैसा तुमको ये बाजू वाला क्वेश्चन अगेन करना है, बट ये थोड़ा सा लेंदी है क्योंकि इसमें इवेल्युएशन वाला पार्ट हल्का सा बड़ा है। चलो कर लेते हैं, पहले क्वेश्चन को कॉपी कर लेते हैं। क्या है क्वेश्चन आपके पास? थ्री वाई ब्रैकेट में टू वाई माइनस सेवन, उसके बाद माइनस थ्री, ठीक है, कहाँ गया माइनस थ्री, और फिर ब्रैकेट में y minus four minus sixty three, ये है। अब आप ब्रैकेट ओपन करो, ठीक है, क्या हो जाएगा three y dot two y minus three y dot seven minus three y three dot y. अब ध्यान दो, सेकेंड ब्रैकेट में ये यहाँ पर माइनस है, मतलब ब्रैकेट के आगे माइनस है, ठीक है, सेकेंड ब्रैकेट में ब्रैकेट के आगे माइनस है, तो जब ब्रैकेट के आगे माइनस होता है ना तो वो अंदर वालों की साइन चेंज कर देता है, मतलब जो माइनस फोर आपको दिख रहा है वो बन जाएगा प्लस, और हम इसको लिखेंगे थ्री डॉट फोर और minus sixty three. Minus sixty three को प्लस सिक्सटी थ्री मत करना, ये बोलते हुए कि मैडम देखिए ना ब्रैकेट का माइनस है तो ब्रैकेट की साइन चेंज करेगा, ठीक है, वो आप लोगों का सिक्सटी थ्री ब्रैकेट के अंदर थोड़ी ना है जो उसकी साइन चेंज करेगा। खैर अब सादा सिंपल मल्टीप्लिकेशन, थ्री टू ज़ा सिक्स वाई स्क्वायर, यहाँ आ जाएगा ट्वेंटी वन वाई, यहाँ पे माइनस थ्री वाई, यहाँ प्लस ट्वेल्व, यहाँ माइनस सिक्सटी थ्री। अब देखो सिक्स वाई स्क्वायर वैसे का वैसी, माइनस माइनस क्या होता है, माइनस माइनस प्लस होता है, है ना। तो ट्वेंटी वन और थ्री को ऐड करेंगे तो कितना आएगा ट्वेंटी फोर वाई। आप साइन देखिए, साइन किस चीज़ की है, ट्वेंटी वन बड़ा नंबर है तो ट्वेंटी वन के आगे कौन सी साइन है, माइनस की, तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे आप लोगों का माइनस ट्वेंटी फोर, ठीक है, यहाँ पे माइनस ट्वेंटी फोर, फिर प्लस ट्वेल्व और माइनस सिक्सटी थ्री, ये कितना हो जाएगा, ये आप लोगों का हो जाएगा ट्वेल्व में से सिक्सटी थ्री को माइनस करो क्योंकि प्लस माइनस माइनस होता है, तो ये आ जाएगा फिफ्टी वन। साइन बड़े नंबर की, बड़ा कौन है, बड़ा है आप लोगों का माइनस के साथ यहाँ पर, ठीक है, क्लियर है ये, ओके बढ़िया है। तो हो गया हम लोगों का ये पार्ट डन, जो हमें बोला था सिंप्लीफाई करना, हमने सिंप्लीफाई कर लिया है ना। अब आगे क्या करें, अब आगे क्वेश्चन को आप रीड करिए, क्वेश्चन में क्या बोला है, क्वेश्चन में ये बोला है कि y equal to minus two के लिए आप इसको इवेल्युएट करिए। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे इवेल्युएशन वाला काम करेंगे, ठीक है। यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया, इवेल्युएशन वाला काम किया। इवेल्युएशन वाले काम में हमने क्या देखा, y equal to minus two put करने को बोल रहा है, कर दो। सिक्स वैसे का वैसी, माइनस टू और उसके ऊपर square, minus twenty four y की जगह माइनस टू और फिर माइनस फिफ्टी वन। ठीक है, दिख रहा है मैं क्या कर रही हूँ? अच्छा ठीक है। अब आगे, अब देखो एक पॉइंट है जिस बात का ध्यान रखना, ठीक है, जिस चीज़ का ध्यान रखना वो ये है कि किसी भी निगेटिव क्वांटिटी, अगर आपके पास कोई भी एक निगेटिव क्वांटिटी है, ठीक है, अगर आपके पास कोई भी एक निगेटिव क्वांटिटी है, कोई भी निगेटिव क्वांटिटी, उस निगेटिव क्वांटिटी की अगर पावर आप इवन रखोगे, इवन नंबर मैं उम्मीद करती हूँ है ना कि आपको समझ में आता है इवन नंबर का मतलब क्या होता है, टू फोर सिक्स टाइप। अगर आप किसी भी निगेटिव क्वांटिटी की पावर आप अगर निगेटिव रखोगे तो आंसर आप हमेशा याद रखना पॉजिटिव में रिपोर्ट करना है, ठीक है। आपको हमेशा क्या करना है, पॉजिटिव में ही रिपोर्ट करना है। अच्छा चलो ठीक है। अब आगे अगर मान लेते हैं इसी निगेटिव की पावर ऑड नंबर होती तो आंसर किस में रिपोर्ट होता, निगेटिव में। अभी जैसे यहाँ है, यहाँ पर है सिक्स, टू का स्क्वायर हम सब जानते हैं फोर, लेकिन कंफ्यूजन हो जाता है कि फोर लिखें कि माइनस फोर लिखें, बताओ। तो हम लोगों को ये देखना है कि पावर क्या है, पावर टू है जो कि एक इवन नंबर है, तो आंसर पॉजिटिव में रिपोर्ट करेंगे यानी कि फोर लिखेंगे सिर्फ, खत्म, ठीक है। अच्छा फिर अब बताओ ये माइनस माइनस कितना हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, है ना, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। अच्छा उसके बाद ट्वेंटी फोर इंटू टू कितना हो जाएगा, फोर्टी एट हो जाएगा और minus fifty one, six four जा twenty four plus forty eight minus fifty one, done. अब आपको जो एडिशन सब्ट्रैक्शन करना है आप कर लो, four twenty four minus three, तो ये आंसर आ गया आपका ट्वेंटी वन, खत्म, ठीक है। तो बस हम लोगों का काम डन है ये वाली चीज़। फ़िलहाल अब हम लोग इस चीज़ को यहाँ पे रोकते हैं और इसके जैसे कुछ Questions हमारी एक्सरसाइज में होंगे, इसको फिर हम लोग करना शुरू करते हैं धीरे धीरे एक एक।